न्यूज़ रूम Baithki में आज के हमारे मेहमान हैं Dr. Ranjeet sharma. डॉक्टर शर्मा, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आयुर्वेद को लेके जो एक मान्यता है या कह लें भ्रम है, वो ये है, कई लोग कहते हैं अरे खा लो आयुर्वेद की दवाई, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है।
आयुर्वेद के किसी बहुत बड़े दुश्मन ने सबके दिमाग में डाला है कि आयुर्वेद की दवाइयों का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है।
जी।
इस दुनिया में ऐसी कोई चीज़ भगवान ने नहीं बनाई जिसका इफेक्ट हो और साइड इफेक्ट ना हो।
कई लोग कोई दुर्बलता का शिकार है तो शिलाजीत खाने लगे, कोई अश्वगंधा खाने लगे, ये लोग जाते हैं काउंटर से खरीदे कैप्सूल और खाने लगे।
उनको ये समझ में नहीं आता कि इसका ज़्यादा यूज बहुत दिक्कत क्रिएट कर सकता है। आवश्यक नहीं कि जो दवा आपके बगल वाले के लिए सेफ है वो दवा आपके लिए भी सेफ है।
मैंने आपके इस एपिसोड के इंट्रोडक्शन में डॉक्टर एबी फिलिप्स का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि मॉडर्न मेडिसिन ने समय के साथ तरक्की की, आयुर्वेद आज भी हजारों साल पुरानी मान्यताओं पर चल रहा है और इसीलिए जो न्यू एज बीमारियां हैं उसमें आयुर्वेद इफेक्टिव नहीं होता, ऐसा उनका कहना है। आपका क्या पक्ष है?
बावजूद इसके कि एबी फिलिप एक हिपैटोलॉजिस्ट हैं, उनके दिमाग का स्तर वो नहीं है कि वो आयुर्वेद की चीज़ों को समझ सकें। क्यों? क्योंकि उनकी ट्रेनिंग उसमें नहीं है। आम आदमी को भ्रमित किया जा रहा है। डॉक्टर एबी फिलिप का जो मेन काम है वो भ्रमित करना है।
क्या आयुर्वेद की पढ़ाई में कहीं भी इस तरह की चीज़ पढ़ाई जाती है कि दानवों की वजह से टीबी होता है? ऐसा भी उन्होंने दावा किया है एक इंटरव्यू में।
<laughs> महाभूत का मतलब होता है सूक्ष्मतम। एबी फिलिप दूसरे भूत के पीछे पड़े हुए हैं तो उसमें हमारी क्या गलती है?
एक ये बात आई कि कोविड के वक्त लोगों ने गिलोय का बहुत इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से कई लोगों के लिवर खराब हुए।
आपने अभी एक कफ सिरप का न्यूज़ सुना होगा जिससे 100 बच्चों की डेथ हो गई थी शायद। हम्म। क्या आपने किसी एक आयुर्वेद डॉक्टर के मुंह से सुना कि नहीं यार एलोपैथी की प्रॉब्लम है? नहीं ना। जब यही प्रॉब्लम आयुर्वेद की दवाइयों के साथ होती है तो आप सीधे आयुर्वेद पर ब्लेम करते हैं।
कई लोग ये कहते हैं नॉनवेज खाने वालों पर आयुर्वेदिक दवाएं असर नहीं करती हैं, ऐसा है क्या?
आयुर्वेद ही वो ग्रंथ है जो ये भी कहता है अगर कोई नॉनवेज नहीं खा रहा है और अगर चिकित्सा के लिए उसकी आवश्यकता हो तो उसे झूठ बोल के भी नॉनवेज खिलाया जा सकता है।
हाल में सुप्रीम कोर्ट में Patanjali versus Indian Medical Association वाला विवाद बहुत रहा और उसमें एक बात आई कि कई मैन्युफैक्चरर्स बहुत बढ़ा चढ़ा के दावे कर देते हैं।
जी। बाबा Ramdev आयुर्वेद नहीं है, Dr. Ranjeet sharma आयुर्वेद नहीं है, हम लोग आयुर्वेद के छोटे से सेवक हैं। मेरी गलतियों को आयुर्वेद की गलती नहीं दिखाया जा सकता। मैं बाबा Ramdev का बहुत बड़ा प्रशंसक भी हूँ और आलोचक भी हूँ। ये जो अभी घटना हुई इसकी आलोचना मैं बहुत पहले से उनके लिए करता रहा हूँ कि ये जो आप काम कर रहे हैं ये कई लोगों को नुकसान पहुंचा सकती है।
Brought to you by Sensodent K.
अभी लेके आए Sensodent K, टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन।
नमस्कार, मेरा नाम सौरभ द्विवेदी है, ये न्यूज रूम Baithki है। जब हम पौराणिक कथाएं पढ़ते हैं तब देवासुर संग्राम का जिक्र आता है। एक जंग है जो हजारों वर्षों से चल रही है। जब हम आधुनिक काल में आते हैं तब देवासुर संग्राम सी पुरानी कुछ बहसों से दो चार होते हैं।
एक बहस ऐसी है एलोपैथी वर्सेस आयुर्वेद की। अब हम तो डॉक्टरी पढ़े नहीं हैं, पर एक सामान्य मानवी के तौर पर हमारी समझ ये कहती है कि एलोपैथी वर्सेस आयुर्वेदिक नहीं होना चाहिए, दोनों साथ में होने चाहिए। लेकिन अलग अलग गुट के डॉक्टर हैं, उनके अलग अलग दलीलें हैं, तर्क हैं और उसके पीछे वो बहुत सारी रिसर्च को भी कोट करते हैं। कुछ महीने पहले आपने मेरी सहयोगी सरवत फातिमा को बात करते सुना होगा, लिवर डॉग के नाम से जो मशहूर हैं, ऐसे डॉक्टर मैथ्यूज से। आज की बातचीत में हमने बुलाया है आयुर्वेद के विद्वान को, ताकि इस बहस के दूसरे जो छोर है उसको नापने की कोशिश की जाए, समझने की कोशिश की जाए। नापने में तो एक किस्म का दम लगता है कि आयुर्वेद के तर्क क्या हैं, दलीलें क्या हैं और आयुर्वेद की जो फ्रेटर्निटी है वो उन पर जो आलोचनाएँ लगती हैं उसको किस तरह से देखती है, और बहुत सारे जो मिथ भी हैं उनके बारे में भी बात हो। न्यूज़ रूम Baithki में आज के हमारे मेहमान हैं doctor Ranjeet Sharma. Doctor Sharma MD Ayurveda medicine हैं, इसके अलावा क्लिनिकल योगा में डीवाई है और इन्होंने जो पढ़ाई की है वो आसान भाषा में कहूँ तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का जो मेडिकल कॉलेज है वहाँ से पढ़ाई की है। Twitter पर, सोशल मीडिया पर भी खूब सक्रिय रहते हैं, आयुर्वेद के प्रचार प्रसार को लेकर, उससे जुड़े मिथ्स को लेकर भी लगातार वोकल हैं। डॉक्टर शर्मा, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आयुर्वेद को लेके जो एक मान्यता है या कह लें भ्रम है, वो ये है, कई लोग कहते हैं अरे खा लो आयुर्वेद की दवाई, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है।
अब देखिए द्विवेदी जी, मुझे ये लगता है कि आयुर्वेद के किसी बहुत बड़े दुश्मन ने ये जो एक सेंटेंस है ये बहुत सफलतापूर्वक सबके दिमाग में डाला है कि आयुर्वेद की दवाइयों का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है।
जी।
इस दुनिया में ऐसी कोई चीज़ भगवान ने नहीं बनाई जिसका इफ़ेक्ट हो और साइड इफ़ेक्ट ना हो।
जी।
तो इस सेंटेंस का एक गलत प्रभाव आयुर्वेद पे क्या पड़ा? जैसे अब मैं आपको बोल दूं कि भाई इसका कोई खतरा नहीं है, तो आप निश्चिंत होकर उसको खाने लगते हैं। आप बीच में से डॉक्टर को हटा देते हैं। अब डॉक्टर वो एक्सपर्ट है जो आपको बताता है कि आपको इससे खतरा है, इससे खतरा नहीं है। जैसे कि मैं एक छोटा सा उदाहरण दूं, आप चाकू ले लीजिए, चाकू का साइड इफेक्ट भी हो सकता है, इफेक्ट भी हो सकता है। एक गृहिणी के हाथ में दीजिए, आपको चाकू के इफेक्ट्स पता चलेंगे, पॉजिटिव इम्पैक्ट्स क्या हो सकते हैं। आपको स्वादिष्ट खाना मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा, वो पता भी नहीं चलेगा कि चाकू का कोई साइड इफेक्ट भी हो सकता है। लेकिन वही चाकू एक बच्चे के हाथ में दे दीजिए, वो अपने आप को लहूलुहान कर देगा और आपको लगेगा कि चाकू का इस्तेमाल तो कभी करना ही नहीं चाहिए। तो ये किस पे डिपेंड किया कि चाकू किसके हाथ में है। इसी प्रकार आयुर्वेद में आयुर्वेद के डॉक्टर को बीच से हटाने के लिए ये भ्रम डाला गया कि आयुर्वेद मेडिसिन का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। इस भ्रम के डालते ही हज़ारों लोगों ने आयुर्वेद मेडिसिन को बहुत लाइटली लेना शुरू किया, भैया वो दे दो, भैया वो खा लेते हैं, अच्छा इसका फ़ायदा है ये खा लेते हैं। हमारे पास साल साल दो दो साल तक दवाइयाँ खा के लोग आते हैं जब उसका एक काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो चुका होता है।
कुछ आप केसेस बता सकते हैं कि किस तरह की दवाइयाँ खा रहे थे या तत्व खा रहे थे ओवर द काउंटर खरीद के?
अ, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। इस समय बहुत ज़्यादा एक सबसे मेन जो प्रॉब्लम है social media. Social media social media पे जो भी इन्फ्लुएंसर्स हैं वो क्या करते हैं कि वो ये दावा करते हैं कि भैया देखो हमने किताब पढ़ी है और इस किताब में ये ये दवाइयाँ लिखी हैं, इन दवाइयों को खाने से ये होता है, इन दवाइयों को खाने से ये होता है, इन दवाइयों को खाने से ये होता है। लास्ट में वो एक डिस्क्लेमर क्या डिस्क्लेमर क्या डाल देते हैं कि भैया डॉक्टर से पूछ के लेना। लास्ट तक लास्ट तक देखता कौन है, वो क्या करते हैं लोग कि वो दवाइयाँ लेते हैं, खरीदते हैं, खाना शुरू कर देते हैं।
किस तरह की? जैसे?
जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ कि अ,
जैसे कोई की मस्तिष्क तेज होगा तो ब्राह्मी खाने लगे, या आ, कई लोग कोई दुर्बलता का शिकार है तो शिलाजीत खाने लगे, कोई अश्वगंधा खाने लगे।
हाँ जी।
ये लोग जाते हैं काउंटर से खरीदे कैप्सूल और खाने लगे।
जी, जी, खाने लगे और उनको ये समझ में नहीं आता कि इसका ज़्यादा यूज़ बहुत दिक्कत क्रिएट कर सकता है। ऐसा नहीं कि आयुर्वेद है तो सेफ़ है, ये बिल्कुल नहीं मानना चाहिए। आयुर्वेद अगर एक डॉक्टर की सुपरविजन में लिया जा रहा है तभी सेफ।
जी, जो आपके शरीर की प्रकृति का पहले
प्रकृति का निरीक्षण करता है, विकृति का निरीक्षण करता है। आवश्यक नहीं कि जो दवा आपके बगल वाले के लिए सेफ़ है वो दवा आपके लिए भी सेफ़ है।
मैंने आपके इस एपिसोड के इंट्रोडक्शन में डॉक्टर ए बी फिलिप्स का जिक्र किया है ना, तो उन्होंने तीन चार चीज़ें गिनवाई थी जिस पे हम चाहते हैं कि आयुर्वेद का पक्ष आपके ज़रिए आ जाए।
जी, जी।
उन्होंने कहा कि मॉडर्न मेडिसिन ने समय के साथ तरक्की की, आयुर्वेद आज भी हज़ारों साल पुरानी मान्यताओं पर चल रहा है और इसीलिए जो न्यू एज बीमारियाँ हैं उसमें आयुर्वेद इफेक्टिव नहीं होता, ऐसा उनका कहना है। आपका क्या पक्ष है?
देखिए, एक तो आ, मैंने ये कहा कि डॉक्टर एबी फिलिप को देख के पहले मुझे गुस्सा आता था <laughs> लेकिन अब उन्हें देख के मुझे अपना बचपन याद आता है, जो फर्स्ट ईयर का बचपन होता है ना क्लास में, फर्स्ट ईयर का एक बचपन, जिस समय एक स्टूडेंट को लगता है कि यार मेरे सवालों का जवाब कोई दे नहीं सकता। आप भी फर्स्ट ईयर में रहे होंगे तो आपको लगता होगा कि आपका टीचर आपके सवालों का जवाब नहीं दे सकता, है ना? लेकिन आपका टीचर आपके सवालों का जवाब क्यों नहीं दे सकता था कि आपके दिमाग का स्तर वो नहीं है। बावजूद इसके कि एबी फिलिप एक हिपैटोलॉजिस्ट हैं, उनके दिमाग का स्तर वो नहीं है कि वो आयुर्वेद की चीज़ों को समझ सकें। क्यों? क्योंकि उनकी ट्रेनिंग उसमें नहीं है। इस बात को समझिए। उन पे हिपैटोलॉजी से बहस की जा सकती है, हिपैटोलॉजी पे बहस की जा सकती है, बट आयुर्वेद पे बहस नहीं की जा सकती। जैसे कि मैं एक एग्जांपल बताता हूँ। मान लीजिए एक बच्चा है केजी का, आप उसे अलजेब्रा सिखाने जाएं, आप बोलें कि एक्स इक्वल टू टू, बच्चा क्या बोलेगा? ये क्या बात हुई? एक्स एक्स होता है, टू टू होता है, how should I accept कि एक्स इक्वल टू टू? अब आप एक्स इक्वल टू टू से आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे। आप समझ रहे हैं मेरी बात, क्योंकि उसकी ट्रेनिंग उसमें नहीं है। अब मैं आता हूं कि क्या आयुर्वेद आज भी हजारों साल पुरानी मान्यताओं पे है? क्या सचमुच मॉडर्न मेडिसिन इतनी तरक्की कर चुका है? अगर तरक्की का मतलब रिसर्चेस हैं तो आयुष से संबंधित बयालीस हजार रिसर्च पब्लिकेशंस हो चुके हैं। क्या ये आपको पता है? 42,000 रिसर्च पब्लिकेशन, ये रिसेंट डाटा डाटा है 28 दिसंबर 2023 की मैं बात कर रहा हूँ। बयालीस हजार रिसर्च पब्लिकेशंस, इसको हम पता कहाँ कर सकते हैं? आप गूगल पे जाइए, आप आयुष पोर्टल सर्च कीजिए, आयुष पोर्टल। अब मैं ये जितनी चीज़ें बता रहा हूँ उसका लिंक मैं दे दूंगा, उसे आप डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं ताकि आम आदमी इसको रीच कर सके। मैं चाहता हूँ आम आदमी इस बात को जाने, क्योंकि आम आदमी को भ्रमित किया जा रहा है। डॉक्टर एबी फिलिप का जो मेन काम है वो भ्रमित करना है, और वो जानते हैं कि वो भ्रमित कर रहे हैं। तो बयालीस हज़ार रिसर्च पेपर्स हैं, रिसर्च पब्लिकेशंस हैं आज तक। ये बयालीस हज़ार रिसर्च पब्लिकेशंस कब हैं द्विवेदी जी, ये समझिए। आयुष का टोटल बजट आपको पता है कितना है? आयुष का टोटल बजट, मैं 2024 की बात बता रहा हूँ, आयुष का टोटल बजट 2024 का जो है वो आपका है थर्टी सेवन हंड्रेड करोड़, सैंतीस सौ करोड़ टोटल हेल्थ बजट का। ये जो बयालीस हज़ार रिसर्च पब्लिकेशन मैं उनकी बात बता रहा हूँ। और आप जानते हैं कि एम्स दिल्ली का दिल्ली का अकेला बजट कितना है? एम्स दिल्ली का अकेला बजट पैंतालीस सौ करोड़ रुपए है। मतलब यह है कि आयुष का टोटल बजट एम्स दिल्ली के बजट से भी कम है। फिर भी इन रिसोर्सेस में हम रिसर्च कर रहे हैं। वैद्य राजेश कोटेचा जी हैं, आयुष सेक्रेटरी हैं, आयुष मिनिस्टर हैं सर्बानंद सोनोवाल जी हैं, दोनों बहुत ही बेहतरीन काम कर रहे हैं। तो ये तो मैं रिसर्चर्स की बात कर रहा हूँ कि अगर तरक्की का मतलब रिसर्च है तो, अगर तरक्की का पैरामीटर रिसर्च है तो रिसर्चर्स इतने अवेलेबल हैं, आप चाहते नहीं कि आप रिसर्चर्स को देखें। दूसरी बात हम आते हैं, क्या आज आयुर्वेद सचमुच पुरानी मान्यताओं पे है, या सचमुच हमें पुरानी मान्यताओं को छोड़ देना चाहिए, या फिर एलोपैथी सचमुच इस स्टेज में आ चुका है क्या कि वो कह सके कि आयुर्वेद पुरानी मान्यताओं पे है?
जी।
मुझे ये लगता है कि आयुर्वेद और एलोपैथी का संबंध पिता और पुत्र का है। आयुर्वेद पिता की स्थिति में है, पुत्र की स्थिति में एलोपैथी है। एलोपैथी को हमेशा लगता है अरे पापा को कुछ नहीं आता है, और आयुर्वेद को हमेशा लगता है कि अभी हम इसको कुछ समझा नहीं सकते। जिसमें एक छोटा सा उदाहरण आपको देता हूँ। पहले आपने सुना होगा कि गांव गांव में कहा जाता था कि भैया सूरज डूबने से पहले खाना खा लो।
आयुर्वेद भी इस मान्यता को मानता है कि सनसेट से पहले आपको खाना खा लेना चाहिए। पहले डॉक्टर्स क्या कहते थे? अरे गाँव में बिजली नहीं थी, इसलिए ऐसी मान्यता बनाई गई कि सनसेट से पहले खाना खा लो, नहीं अंधेरा हो जाएगा। इसका कोई भी साइंटिफिक मतलब नहीं है। लेकिन अब रिसर्चेस आ रहे हैं और रिसर्चेस क्या कह रहे हैं आपको पता है कि अगर सनसेट से पहले आप खाना खा ले रहे हैं तो आप बहुत सारी लाइफस्टाइल डिजीजेस से बच सकते हैं, जैसे कि ओबेसिटी हो गया, मोटापा, डायबिटीज हो गया, आप कह लीजिए कि कितने भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं जिससे आप बच सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात है कि अगर आप ये सेवन पी एम जो आप डिनर है इसके नाम से रिसर्चेस आ रहे हैं, अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो गूगल स्कॉलर पे आप जाइए, सर्च कीजिए, आपको बहुत सारे रिसर्च पेपर्स मिल जाएंगे। तो इस तरह के हजारों एग्जाम्पल हैं जहां पे पहले आयुर्वेद की मान्यताओं को एकदम डिस्कार्ड किया गया और अब हम उसे एक्सेप्ट कर रहे हैं। प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम ये है कि कोई भी आयुर्वेद को कोट करने के लिए तैयार नहीं है। हिंदुस्तान के जो डॉक्टर्स हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स आयुर्वेद के फेवर में रहते हैं, मैं कुछ डॉक्टर्स की बात कर रहा हूँ। वो डॉक्टर्स ये क्यों नहीं क्लेम करते कि भाई आप ये जो रिसर्च कर रहे हैं ये हिंदुस्तान के Ayurveda system of system of medicine में लिखा हुआ पहले से, इसलिए आयुर्वेद को आप इसका क्रेडिट दीजिए, क्यों नहीं आप बोलते? तो इस तरह के हजारों रिसर्चेस हैं जिसमें हम बोल सकते हैं कि आयुर्वेद अभी भी काम कर रहा है, जो पुरानी मान्यता है वो अभी भी काम कर
क्या आयुर्वेद की पढ़ाई में कहीं भी इस तरह की चीज़ पढ़ाई जाती है कि दानवों की वजह से टीबी होता है? ऐसा भी उन्होंने दावा किया है एक इंटरव्यू में।
रहा है।
हाँ
देखिए ऐसा है ना कि मैंने कहा ना कि एबी फिलिप बहुत बच्चे बच, बचकाना टाइप की बातें करते हैं, उसकी वजह मैं बता रहा हूँ। जैसे मैं एग्जांपल बताता हूँ। अच्छा, आपने भूत का नाम सुना है? भूत का, देखिए आयुर्वेद की एक अपनी लैंग्वेज होती है, आयुर्वेद की अपनी एक टर्मिनोलॉजी होती है, ठीक है। जैसे मैथ्स की अपनी टर्मिनोलॉजी होती है, फिजिक्स की होती है, केमिस्ट्री की होती है, ज्योतिष की होती है और जैसे एलोपैथी की होती है। अब देखिए, अगर मैं भूत की बात करूं तो डॉक्टर एबी फिलिप का एक जो नेचर है वो क्या है कि देखो देखो भूत की बात कर रहे हैं, आयुर्वेद में भूत प्रेतों की बात है। अच्छा ये बताइए, भूत का मतलब घोस्ट होता है, महाभूत का मतलब क्या होगा? आपने महाभूत के बारे में तो सुना होगा, पंच महाभूत, ठीक है।
जी।
महाभूत का मतलब होता है सूक्ष्मतम, मतलब उससे सूक्ष्म कोई नहीं हो सकता, और भूत का मतलब होता है सूक्ष्म। अब यहां पे आयुर्वेद किस बात की बात कर रहा है कि सूक्ष्म जीव जो हैं, सूक्ष्म जीव, तो उनको वो भूत कह रहा है। एबी फिलिप दूसरे भूत के पीछे पड़े हुए हैं तो उसमें हमारी क्या गलती है? और अगर आयुर्वेद भूतघ्न की बात कर रहा है, भूतघ्न औषधियों की बात कर रहा है, तो आयुर्वेद बात कर रहा है कि जो उन जो सूक्ष्म जीवों हैं उनका संहार कर सकती हैं या उनका नाश कर सकती हैं, मतलब एंटीबैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल इनकी बात कर रहा है, एंटी फंगल इनकी बात कर रहा है। हमारी अपनी एक लैंग्वेज है, हम उस लैंग्वेज में बात कर रहे हैं। आपको लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही है तो इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते।
एक ये बात आई कि कोविड के वक्त लोगों ने गिलोय का बहुत इस्तेमाल किया और स्टडी से पता चल रहा है कि लोगों की इसके चक्कर में आईजीजी की मात्रा बढ़ गई, इम्यूनोग्लोबुल, एक तो ये मेडिकल की भाषा आप लोगों की, इम्यूनोग्लोबुलिन जी, ये एक तरह की एंटीबॉडी होती है जिसकी वजह से कई लोगों के लिवर खराब हुए।
<laughs> हम्म। ओके, बिल्कुल ही भ्रामक स्टडी है। दो स्टडीज पब्लिश हुई थी और दोनों का बहुत ही बेहतरीन तरीके से खंडन किया गया और मैं उस खंडन को पूरा सिलसिलेवार तरीके से आपको बताऊंगा ताकि पब्लिक को ये पता चले कि अ, हमें इस तरह के डॉक्टर्स को पब्लिक में एक्सपोज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। वजह क्या है? बात इसलिए नहीं कि मैं आयुर्वेद का हूँ, बात इसलिए है, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि पब्लिक को आयुर्वेद और एलोपैथ को कभी भी इमोशन से जोड़ के नहीं देखना चाहिए, दो प्रोडक्ट्स के तौर पर देखना चाहिए। मार्केट में हमें हेल्थ के लिए जाना है, दो प्रोडक्ट्स हैं, एलोपैथ और आयुर्वेद। हमें कब किसका इस्तेमाल करना है ये देखना होगा।
हम्म।
जब जो ज़्यादा बेहतर हो उसका इस्तेमाल करें। एक ग्रुप ऑफ डॉक्टर्स, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, एक ग्रुप ऑफ डॉक्टर्स ये कोशिश कर रहे हैं कि आप आयुर्वेद को किसी तरीके से ऐसे डिफेम करें कि वो पब्लिक के दिमाग से निकल जाए, आप पब्लिक के अंदर डर पैदा कर दीजिए, नहीं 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 देखो इसे खाओगे तो लीवर खराब हो जाएगा। लेकिन वहीं दूसरी ओर कुछ एलोपैथी डॉक्टर्स ऐसे भी हैं जो आयुर्वेद को सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे डॉक्टर एबी फिलिप का जो पेपर है उसे दूसरे एलोपैथी डॉक्टर साहब नहीं काटा है, ये भी मैं बताऊं आपको, उस पूरे डिटेल पे मैं आपको आऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं एक आपको उदाहरण देना चाहता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
आपने अभी एक कफ सिरप का न्यूज़ सुना होगा जिससे सौ बच्चों की डेथ हो गई थी शायद, मेरे ख्याल से युगांडा का केस था, ठीक है।
हम्म।
जब ये केस हुआ एलोपैथिक कफ सिरप के साथ तो इंडिया में बहुत सारी बातें हुई। बातें क्या हुई? बातें ये हुई कि भाई कफ सिरप के मैन्युफैक्चरिंग में प्रॉब्लम हुई होगी या फिर कफ सिरप में क्वालिटी कंट्रोल में प्रॉब्लम हुई होगी। क्या आपने किसी एक आयुर्वेद डॉक्टर के मुंह से सुना कि नहीं यार एलोपैथी की प्रॉब्लम है? कहीं से भी सुना क्या? नहीं ना। जब यही प्रॉब्लम आयुर्वेद की दवाइयों के साथ होती है तो आप सीधे आयुर्वेद पर ब्लेम करते हैं। ये ड्यूअल स्टैंडर्ड क्यों? आप ये नहीं कह सकते कि भाई
आप ये कह रहे हैं कि आ, कुछ एक ऐसे दवा विक्रेता या निर्माता हो सकते हैं जिन्होंने, जैसे एलोपैथी में होता है या आयुर्वेद में क्वालिटी का ख्याल नहीं रखा, मिलावट रही वगैरह वगैरह, लेकिन उसके बिना पे खारिज नहीं किया जाना चाहिए।
बिल्कुल नहीं, मैं अभी ये स्टडी ही बिल्कुल फ्रॉड है, मैं इसको हाँ बिल्कुल फ्रॉड है, मैं उसको बताऊंगा अभी आपको।
गिलोय वाली।
लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि जब आयुर्वेद की दवाइयों से कुछ भी मिसहैपनिंग होती है तो सीधे आयुर्वेद पे अटैक क्यों किया जाता है?
जी।
एलोपैथी में तो आप ऐसा नहीं करते। एलोपैथी में तो आप दस चीज़ें गिनवा देते हैं, भाई ऐसा है कि ये रहा होगा, वो रहा होगा, लेकिन एलोपैथी पे हम आँच नहीं आने देंगे। नहीं भी आना चाहिए, क्योंकि एलोपैथी ह्यूमैनिटी को सर्व कर रही है, वैसे ही आयुर्वेद भी सर्व कर रहा है। तो फिर आयुर्वेद से ये ड्यूअल स्टैंडर्ड क्यों? पॉइंट नंबर वन, ये पब्लिक को समझना होगा।
जी जी।
पॉइंट नंबर टू पे हम अगर आएँ तो देखें कि देखिए, इन्होंने पहली स्टडी जो कोट की थी, आ, मेरे ख्याल से इक्कीस की बात है, मैं थोड़ा सा समय लूँगा आपको डिटेल बताने के लिए। हाँ, ये इनकी पहली स्टडी कोट हुई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि ये पब्लिश हुई थी इनकी पहली स्टडी जो छः पेशेंट्स पे थी, मुंबई के छः पेशेंट्स पे पहली स्टडी, ये 2021 की मैं बात बता रहा हूँ। उस समय इन्होंने कहा था कि छः पेशेंट्स मुंबई के हैं जिनका लीवर फेलियर हुआ है और वो गिलोय के कारण हुआ है। सोचिए उस समय कोविड में, पहली बात तो मैं ये बताना चाहूँगा कि पता नहीं कितनी एलोपैथिक दवाओं से कितने लाख लोग मरे थे। मैं ये बातें इसलिए बोल रहा हूँ कि पब्लिक को इस बात को समझना चाहिए कि इस टाइप के doctors, I am not talking about allopathy doctors, I am talking about a particular group of doctors.
नहीं, आपने लेकिन कहा कि एलोपैथी की दवाओं से लोग मरे थे,
एलोपैथी की कुछ दवाओं से कई लोगों की मृत्यु हुई थी, ऐसा रिपोर्ट किया गया है। क्यों? क्योंकि उन दवाओं का जैसे आ, आ, कोई भी एक रिसर्च नहीं था। कोविड ऐसे समय में आया जब आपको रिसर्च करने का मौका नहीं मिला हुआ था।
पर इस बात की रिसर्च है कि उन दवाओं की वजह से मरे।
लोग क्लेम कर रहे हैं, लोग तो Twitter पे ये भी क्लेम कर रहे हैं कि भाई अभी जो हार्ट अटैक के केसेस हो रहे हैं वो कुछ पर्टिकुलर वजहों से हो रहे हैं। तो मैं इस चीज़ को इधर नहीं ले जाना चाहूँगा क्योंकि ये फिर पूरा मुद्दा ही घूम जाएगा। मैं बस ये कह रहा हूँ कि उस समय डेथ के बहुत सारे रीजंस थे, बहुत सारे रीजंस थे, बट छः पेशेंट्स को ढूंढ निकालना, ये उनके मोटिव को कहीं ना कहीं क्वेश्चन मार्क लगाता है। मुंबई में उस पेशेंट को ढूंढ के उन्होंने जब क्लेम किया कि इन छः पेशेंट्स में गिलोय का, गिलोय की वजह से लीवर फेलियर हुआ है, तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने उसको काफ़ी अच्छे तरीके से रिस्पॉन्ड किया था। उस पेपर में कहीं पे भी ये नहीं प्रूव किया गया था कि वो जो सैंपल है वो गिलोय का ही है।
हम्म।
गिलोय से मिलते जुलते कई प्लांट्स होते हैं जो आम पब्लिक पहचान नहीं सकती, जैसे टिनोस्पोरा कार्डिफोलिया मेन गिलोय होता है और टिनोस्पोरा क्रिस्पा जो होता है उसके लिवर पर नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकते हैं। उस समय इतना ज़्यादा इस चीज़ को प्रचारित किया गया कि लोग अपने गमले में गिलोय लगा लगा के उसे पीना शुरू कर चुके थे। मैंने उस समय भी लोगों को वार्न किया था कि ऐसा नहीं करना चाहिए, आप किसी वैद्य को कंसल्ट कीजिए। तो एक तो ये कि इसका कहीं सबूत नहीं मिला, कहीं उन्होंने आइडेंटिफाई नहीं किया as per ministry of AYUSH कि वो गिलोय ही था। It could have been Tinospora cordifolia और सॉरी टिनोस्पोरा क्रिस्पा। दूसरी बात, उसका डोज क्या था?
किस डोज में वो लोग ले रहे थे? जैसे इंडिया में है ना, लोगों को दिमाग में, आम आदमी के दिमाग में क्या रहता है, यार ये थोड़ा सा फ़ायदेमंद, थोड़ा सा दो घूंट और ले लेते हैं, होता है दो घूंट और ले लेते हैं, थोड़ा सा और मामला बन जाएगा, थोड़ी सी इम्यूनिटी और बढ़ जाएगी। तो एक तो ये रहा। तीसरी बात ये कि इन्होंने कहीं से भी कंफर्म नहीं किया कि वो जो गिलोय लिए थे वो उन पेशेंट्स ने और भी साथ में कोई मेडिसिन ली थी क्या। तो इस तरह के कई फ्लॉज थे उस स्टडी में, जिसमें मिनिस्टर ऑफ आयुष ने पूरा पेपर अवेलेबल है, उसको कैंसिल किया था। दूसरी स्टडी इन्होंने जो निकाली है, ये 43 पेशेंट्स पे स्टडी निकाली है और इन्होंने क्या इस पे क्लेम किया है कि इन्होंने कहा है कि ये जो 43 पेशेंट्स हैं इनमें गिलोय ने, मतलब टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया ने drug induced liver injury cause की। ड्रग इंड्यूस्ड लिवर इंजरी मतलब कि जो लिवर का डैमेज होता है जो ड्रग से होता है। पहला तो इन्होंने ये क्लेम किया। दूसरा इन्होंने ये क्लेम किया कि इसमें drug induced auto immune hepatitis develop किया, मतलब ऑटो इम्यून टाइप का एक डिसऑर्डर होता है, ऑटो एंटीबॉडी डेवलप हुई गिलोय के कारण और उसने drug induced auto immune hepatitis cause किया। ये दो क्लेम इन्होंने किए। दोनों ही क्लेम के लिए जो इन्होंने डाटा दिया, डाटा दिया वो बिल्कुल ही इनसफिशिएंट था ये क्लेम करने के लिए ये गिलोय की वजह से हुआ, मतलब गिलोय की वजह से ये हुआ है, इसके लिए इनका डाटा इनसफिशिएंट था और ये बिल्कुल ही आधारहीन स्टडी थी। इसका कोई मतलब नहीं, ये स्टडी कहीं से भी प्रूव नहीं कर पाती कि गिलोय से उनका लीवर ख़राब हुआ है या उनके लीवर में इंजरी हुई। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये कौन कह रहे हैं, ये मैं आपको बताता हूँ। ये कह रहे हैं डॉक्टर हर्षद। डॉक्टर हर्षद प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी के Saint John's Medical College and Hospital Bangalore में। आप उनसे पूछ सकते हैं कि इस स्टडी के डिटेल्स क्या हैं जिसके आधार पर उन्होंने क्लेम किया है, बट उन्होंने साफ साफ इस स्टडी को कैंसिल किया है। सो, ये चीज़ें हैं। अब एक चीज़ मैं और आपको बोलना चाहूँगा, ये दो स्टडी है, दो स्टडी है।
चलिए, अब उनके दावों से इतर
इन दो स्टडी के आधार पर इसको इतना प्रमोट किया गया कि आयुर्वेद बिल्कुल ख़त्म है, आयुर्वेद आपको ख़त्म कर देगा। ये प्रमोट कर कौन रहा है, ये सोचने की आवश्यकता है।
हम्म।
और इसके पीछे मोटिव क्या है? जबकि मैं आपको बता दूं द्विवेदी जी कि अगर आप scientific evidence on medical application of giloy को अगर आप सर्च करेंगे तो आपको लिवर प्रोटेक्टिव एक्शन पे सैकड़ों आपको पेपर्स मिलेंगे, नर्व प्रोटेक्टिव एक्शन पे सैकड़ों पेपर मिलेंगे। गुडूची एंड सेफ्टी ये कीवर्ड आप गूगल स्कॉलर पे या गूगल पर सर्च कीजिए, आपको सैकड़ों पेपर्स मिलेंगे जो कि गुडूची के पॉजिटिव इंपैक्ट्स को हाईलाइट करते हैं। गुडूची टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया एफिकेसी को आप सर्च करेंगे, आपको सैकड़ों पेपर मिलेंगे। इन इतने सौ पेपर्स होने के बावजूद, इतने रिसर्च पेपर्स होने के बावजूद केवल इन दो निगेटिव रिसर्च पेपर्स को क्यों प्रमोट किया गया? मोटिव क्या था इसके पीछे, क्या फ़ायदा है?
पब्लिक का नुकसान है, मुझे तो पब्लिक का नुकसान लगता है।
पब्लिक की बात कर रहे हैं आप तो मुझे ध्यान आ रहा है हाल में सुप्रीम कोर्ट में Patanjali versus Indian Medical Association वाला विवाद बहुत रहा और उसमें एक बात आई कि कई मैन्युफैक्चरर्स बहुत बढ़ा चढ़ा के दावे कर देते हैं कि हम आयुर्वेद के दम पे फलानी बीमारी को पूरी तरह जड़ से ख़त्म कर देंगे, ये करेंगे, जबकि उसको साइंटिफिकली प्रूव नहीं किया गया, इसीलिए इश्तेहारों में सावधानी बरतने का सख्त निर्देश दिया गया।
जी। बिल्कुल। जी।
इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, पहली बात तो ये कि बाबा Ramdev का जो केस है उसमें जो प्रेजेंट किया जा रहा है, चूँकि ये माननीय न्यायालय न्यायालय का केस है, इसलिए मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। जो एक जनरल है मैं उसको बताना चाहूँगा।
जी।
एक सर्टेन ग्रुप क्या प्रमोट कर रहा है कि आयुर्वेद पे अटैक किया गया है, आयुर्वेद को डांटा गया है। बाबा Ramdev आयुर्वेद नहीं है, Dr. Ranjeet sharma आयुर्वेद नहीं है, हम लोग आयुर्वेद के छोटे से सेवक हैं, ठीक है। मेरी गलतियों को आयुर्वेद की गलती नहीं दिखाया जा सकता। पॉइंट नंबर वन। अब drug and magic magic remedy act है क्या, उसको समझने की आवश्यकता है। Drug and magic remedy act केवल आयुर्वेद पे लागू नहीं होता है, ये मॉडर्न मेडिसिन पे भी लागू होता है, ये सभी डॉक्टर्स पे लागू होता है।
जी।
और इसमें ये कहा गया है कि ये ऑब्जेक्शनेबल एडवर्टीजमेंट को प्रिवेंट करने के लिए है।
हम्म।
मतलब आप ये एडवर्टाइज नहीं कर सकते, चाहे वो एलोपैथी का कोई बंदा हो, चाहे वो आयुर्वेद का बंदा हो, कि भैया देखो ये दवा इस बीमारी को ठीक कर सकती है।
हम्म।
आप ये कहीं से भी एडवर्टाइज नहीं कर सकते। बाबा Ramdev ये कर रहे थे। मैं बाबा Ramdev का बहुत बड़ा प्रशंसक भी हूँ और आलोचक भी हूँ। ये जो अभी घटना हुई इसकी आलोचना मैं बहुत पहले से उनके लिए करता रहा हूँ कि ये जो आप काम कर रहे हैं ये कई लोगों को नुकसान पहुँचा सकती है। क्यों? क्योंकि एक ही दवा, जैसे उन्होंने कोई भी दवा बोल दी कि भैया ये थायराइड में काम आ रही है, डायबिटीज़ में काम आ रही है, एक ही दवा हर एक पेशेंट में काम नहीं कर सकती। अगर आपका ओबेसिटी का केस है, सामने वाले भाई का ओबेसिटी का केस है, तो दोनों में अलग अलग लाइन ऑफ ट्रीटमेंट चलता है। क्यों? क्योंकि प्रकृति अलग है, डिजीज टाइप अलग है, विकृति अलग है, एवरीथिंग इज डिफरेंट. तो पहली बात तो ये कि drug and magic remedy act allopath और आयुर्वेद दोनों पे लागू होता है, केवल आयुर्वेद पे लागू नहीं होता है।
हम्म।
और इसका उल्लंघन जो भी करेगा अदालत उसे पनिश कर सकती है। Point number one. Point number two क्या है कि इसको इसलिए बनाया गया कि आप सेल्फ मेडिकेशन ना कर सकें। जैसे आप जाके अश्वगंधा ले ले रहे हैं, आप जाके मान लीजिए कोई भी दवा ले ले रहे हैं कि भैया ये वाली दवा दे दो, इसको थोड़ा सा आज पीने का मूड है। <laughs> तो इस तरीके से आप नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये हमारी बीमारी को ट्रीट कर रहा है। आप कभी भी किसी भी शॉप की दुकान शॉप पे जाएंगे, मेडिकल शॉप पे, कोई डायबिटीज़ के लिए दवा खरीद रहा है, कोई किसी चीज़ के लिए दवा खरीद रहा है, जिससे फाइनली नुकसान ही होता है मैक्सिमम पेशेंट्स का। अब अभी कुछ दिन पहले एक डॉक्टर्स के ग्रुप ने एक उसी की कटिंग शेयर की। ये कटिंग मैं आपको दिखाता हूँ। कटिंग देखिए किस तरह, क्यों मैं कह रहा हूँ कि ये लोग मिसगाइड करने पे लगे हुए हैं। ये देखिए, ये कटिंग शेयर की गई।
Ministry of Health and Family Welfare public notice prohibition of advertisement of Ayurveda, Siddha, Unani and homeopathy or any other drug for treatment of disease mentioned in schedule of drugs and magic remedies, Objection, Objectionable Advertisement Act 1954.
ये सेम वही सेम वही नोटिस है, लेकिन यहाँ मैं आपको दिखाना क्या जी जी।
Ji. Asthma, blindness, cancer, cataract, deafness, diabetes, menstrual uterus, uterus disorder, uterus disaster, disorders वगैरह।
मैं यहाँ पे दिखाना क्या मैं यहाँ पे दिखाना क्या चाहता हूँ, मैं यहाँ दिखाना क्या चाहता हूँ, ये देखिए। ये 2006 की एडवर्टीजमेंट है लगभग, या उस समय जब डिपार्टमेंट ऑफ़ आयुर्वेद हुआ करता था, मिनिस्ट्री ऑफ़ आयुर्वेद नहीं हुआ करता था। उस समय department of Ayurveda ministry of health and family welfare के अंडर काम करता था।
हम्म
अब इस एडवर्टीजमेंट को कल से पब्लिक किया जा रहा है, कल से वायरल किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि देखिए आयुर्वेद वालों को फटकार लगाई गई है, मिनिस्ट्री ऑफ़ हेल्थ ने फटकार लगाई गई है। कौन कर रहे हैं मुझे नाम लेने की आवश्यकता नहीं है, आप भी जानते हैं, ठीक है। और ये कहा जा रहा है, आप जाके देख सकते हैं कि हर एक आयुर्वेद प्रैक्टिशनर के नीचे ये नोटिस चिपकाओ जाके और बताओ उसे कि वो ऐसा नहीं कर सकता। ये एक धमकाने की कोशिश की जा रही है, एक तरीके से पब्लिक को मिसगाइड करने की कोशिश की जा रही है कि भैया आयुर्वेद के लोग ये ट्रीटमेंट नहीं कर सकते, जबकि इस नोटिस का मतलब क्या है? इस नोटिस का मतलब ये है कि कोई भी इन बीमारियों के लिए किसी दवा को एडवर्टाइज नहीं कर सकता।
हम्म।
मैं ये कह सकता हूँ कि भैया ये डायबिटीज़ की का ट्रीटमेंट या मैनेजमेंट है, एक डॉक्टर के तौर पे मैं कर सकता हूँ, बट मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि भैया गिलोय घनवटी से आपका डायबिटीज़ ठीक हो जाएगा, ताकि आप ओवर द काउंटर जाएँ और उसे आप खरीद लें।
हम्म।
और ये मैं नहीं, ये एलोपैथ डॉक्टर्स पे भी इम्प्लीमेंट होता है। तो इस तरीके से लोगों को मिसगाइड करने की कोशिश की जा रही है।
हल्दी को लेकर काफ़ी दावे किए जाते हैं। जो हम लोगों की बुनियादी समझ है, छोटे में होता था चोट लग गई हल्दी वाला दूध, है ना, वैसे भी। पर कुछ लोग दावा करते हैं कि हल्दी का कोई फ़ायदा नहीं है, बस ये खाने में स्वाद और रंग देती है। दो अलग अलग क्लेम हैं। हालाँकि हम अमेरिका वगैरह में देखते हैं तो वहाँ कैफ़े में हल्दी मिला अलग से बिक रहा है पैकेज होके। तो क्या हल्दी को लेकर आयुर्वेद की क्या मान्यता है?
हल्दी को लेके आयुर्वेद की मान्यता है कि हल्दी काफ़ी इफेक्टिव होता है। अगर हम मॉडर्न लैंग्वेज में बोले तो एंटीबैक्टीरियल होता है, वर्ण भी होता है, मतलब काफ़ी सारे फ़ायदे हैं अगर आयुर्वेद की लैंग्वेज लें। लेकिन अभी जो कुछ लोग ये कह रहे हैं वो कुछ लोग हमेशा कहते रहते हैं, लेकिन
ये भी कहा जा रहा है कि हल्दी के जो सप्लीमेंट्स बाज़ार में बिक रहे हैं वो लिवर के लिए नुकसानदेह हैं।
मैं उस पर भी आता हूँ। पहले मैं हल्दी पे हो लेता हूँ, फिर मैं लिवर के वो जो हल्दी के सप्लीमेंट्स या करक्यूमिन जो आइसोलेट करके बिक रहे हैं, मैं उस पर आता हूँ। आप कुछ मत कीजिए, उन कुछ लोगों का जवाब आप गूगल गूगल पे जाइए, गूगल स्कॉलर सर्च कीजिए, गूगल स्कॉलर, गूगल स्कॉलर पे जाके आप मेडिसिनल इम्पैक्ट ऑफ टर्मरिक या मेडिसिनल वैल्यू ऑफ टर्मरिक या हल्दी ऐसे कुछ भी सर्च कर लीजिए, आपको हज़ारों पेपर्स मिल जाएंगे।
हजारों रिसर्च पेपर्स मिल जाएंगे। मैं मेनली रिसर्च पेपर्स पे क्यों बात कर रहा हूँ? क्योंकि पब्लिक को हमेशा मिसगाइड किया जा रहा है कि भैया रिसर्च पेपर नहीं है, आयुर्वेद जो भी बात करता है वो एविडेंस पे करता ही नहीं है। मैं एविडेंस की बात कर रहा हूँ। पॉइंट नंबर वन, मैंने एविडेंस की बात कर दी। अब पॉइंट नंबर टू पे मैं आता हूँ कि अब आप ये समझ लीजिए कि जो हज़ारों रिसर्च पेपर आप उनकी मानना चाहते हैं या जो कुछ लोग हैं मुट्ठी भर आप उनकी मानना चाहते हैं। पॉइंट नंबर वन, अब मैं पब्लिक डोमेन में आना चाहता हूँ। मैं पूछता हूँ आप में से जितने लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं सब हल्दी खाते रहे हैं। मेरी मम्मी ने मुझे खिलाया है, मेरी मम्मी की मम्मी ने उनको <laughs> खिलाया है, रोज़ खाते हैं।
रोज़ खाते हैं।
कितनों का लीवर ख़राब हो गया? कितनों का लीवर ख़राब हुआ? मेरा तो नहीं हुआ। ठीक है। अब यहाँ पे दो चीज़ों की आवश्यकता है जानने की कि हल्दी खाना और हल्दी का कंसंट्रेटेड फॉर्म खाना दोनों में फ़र्क है। या हल्दी से एक एक्टिव इंग्रेडिएंट निकाल के खाना लाइक करक्यूमिन, ये बिल्कुल अलग बात है। कभी भी आयुर्वेद में किसी भी एक्टिव इंग्रेडिएंट को खाने के लिए नहीं कहा गया है। आप अगर एक्टिव इंग्रेडिएंट निकाल रहे हैं, करक्यूमिन मान लीजिए, अगर आप उसका कैप्सूल ले रहे हैं तो उससे लिवर डैमेज या कोई भी साइड इफेक्ट हो सकते हैं। उस पर कोई स्टडी नहीं है। हाँ, मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि जो हल्दी के फाइबर्स हैं या जो कुछ भी उसमें और हल्के फुल्के एलिमेंट्स अवेलेबल हैं वो उसके साइड इफेक्ट को काउंटर एक्ट करते हैं। इसलिए अगर आप हल्दी लेना चाहते हैं तो कंप्लीट हल्दी का पाउडर लीजिए।
और उसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि अपने खेत में उगाइए, जैसे मैं उगाता हूँ।
<laughs> हाँ, अगर पॉसिबल हो पाए तो।
और हम लोग बिना केमिकल यूज़ किए हल्दी उगाते हैं, बायो वाली जितनी खाद होती है उसके ज़रिए। और जब हम उसको कद्दूकस करके दूध में डालते हैं, बहुत हल्की सी मिठास भी आती है उसमें।
सुनहरा रंग, हल्का सा कच्ची कच्ची जो कच्ची जो हल्दी होती है वो बेहतरीन, तो उसका तो कोई कहना ही नहीं अगर अपनी <laughs> खेत की हो तो।
हाँ हाँ, वो तो है ही, और स्वाद मतलब वो तो हाँ। कई लोग ये कहते हैं, एक मिथ है कि आयुर्वेद शाकाहारियों के लिए है, नॉनवेज खाने वालों पर आयुर्वेदिक दवाएं असर नहीं करती हैं, ऐसा है क्या?
जिस प्रकार एलोपैथ में कुछ डॉक्टर्स हैं जो आ, लोगों को भ्रमित करते रहते हैं, वैसे आयुर्वेद में भी बहुत सारे लोग हैं जो भ्रमित करते रहते हैं।
क्या डराते हैं नॉनवेज मत खाओ?
हाँ, देखिए ऐसा है ना कि नॉनवेज खाना ना खाना अपना पर्सनल चॉइस है। और आयुर्वेद का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है मैं ये बताता हूँ। देखिए आयुर्वेद ना नॉनवेज को खाने को सपोर्ट करता है, ना प्रमोट करता है और ना ही मना करता है।
हम्म।
आयुर्वेद आवश्यकता अनुसार नॉनवेज को यूज करने की परमिशन देता है। आयुर्वेद ही वो ग्रंथ है जो ये भी कहता है कि अगर पेशेंट को इसका रेफरेंस, मैं आपको कभी अगर नेक्स्ट टाइम बात होगी तो उसका रेफरेंस भी मैं आपको दूंगा। ये परमिट करता है कि अगर कोई नॉनवेज नहीं खा रहा है, नहीं खाता है, और अगर चिकित्सा के लिए उसकी आवश्यकता हो तो उसे झूठ बोल के भी नॉनवेज खिलाया जा सकता है, because patient is important.
ये आयुर्वेद बताता है। लेकिन आयुर्वेद ये भी नहीं कहता है कि भैया आप डेली नॉनवेज खाते रहो, डेली ट्रीटमेंट के मतलब ट्रीटमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आयुर्वेद अलाउ करता है, बट भूत दया, भूत दया मतलब जीव दया को भी आयुर्वेद प्रमोट करता है, ये भी आयुर्वेद का कॉन्सेप्ट है। तो इसलिए मैंने कहा कि ना सपोर्ट करता है ना प्रमोट, सपोर्ट करता है लेकिन प्रमोट नहीं करता है, ये है।
छोटे से हम लोग सुनते आ रहे हैं कि अरहर की तासीर गर्म होती है, फलाने की तासीर ठंडी होती है, इसकी तासीर ये बादी करता है, ये वो करता है। ये खाने की तासीर होती है क्या? चावल की तासीर किसी ने कहा ठंडी होती है तो सर्दी है तो चावल नहीं खाओ, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हम लोग सुनी। तासीर होती है?
आपने पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ा, आपने ये तो बताया, फिर आपने लास्ट में ये नहीं कहा कि कुछ डॉक्टर्स इसको बिल्कुल आउटराइट रिजेक्ट करते हैं।
हम्म। जी।
जी, मैं इस पर बताता हूँ। देखिए, आयुर्वेद के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिसको आप, हम और एलोपैथिक डॉक्टर्स जानते हैं, लेकिन साइंस का भी दायरा उतना नहीं बढ़ा है कि वो उसको प्रूव कर सके। अब देखिए, मैं एक एग्जांपल बताता हूँ, उदाहरण बताता हूँ। तासीर नहीं, वीर्य। वीर्य शुद्ध शब्द है। वीर्य मतलब वो पुरुष वीर्य वाला नहीं, वीर्य मतलब कार्मुकता, how it acts, ये एक्ट कैसे करता है, कार्मुकता, ये एक्ट कैसे करता है। वीर्य, शीत वीर्य मतलब इसकी ठंडी तासीर है, उष्ण वीर्य मतलब इसकी गर्म तासीर है इस खाने की। तो आ, मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे आप यहाँ आपके कई कलीग्स हैं, आपने मुझे किसी से इंट्रोड्यूस करवाया कि डॉक्टर साहब ये हमारे कलीग हैं और ये बड़े गर्म मिजाज के हैं, गर्म स्वभाव के हैं। अब मान लीजिए मैं डॉक्टर हूँ, आपने मुझे इंट्रोड्यूस करवाया, आप इधर बैठने आए, मैंने थर्मामीटर निकाल दिया, उनके बगल में लगा दिया, उसका चेक कर रहा हूँ, नहीं यार इसका टेम्परेचर तो नॉर्मल है, गर्म तासीर का कैसे है?
जी।
अब बताइए मैं कैसे प्रूव, आप कैसे मुझे प्रूव करेंगे कि नहीं यार इसकी गर्म, इसका गर्म स्वभाव है या गर्म तासीर है? क्या हम इसे प्रूव कर सकते हैं क्या? और आपने जो बोला कि ये गर्म तासीर है, गर्म स्वभाव, इसका मतलब क्या है कि how it reacts, यही हुआ ना कि how it reacts. तो उसी तरीके से तासीर खाने की भी होती है, भोजन की भी होती है। अभी कुछ दिन पहले का एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। एक साहब मेरे पास आए, एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, वो मेरे क्लाइंट हैं। उन्होंने बहुत हैवी फीस देके एक डाइटिशियन से सलाह ली थी। अभी एक हफ्ते पहले की बात है, उनकी डाइटिशियन ने कहा था बाजरा खाओ। उन्होंने कहा डॉक्टर साहब बाजरा खाने के लिए कहा है हमारे डाइटिशियन ने, अब मैं उनको कैसे समझाऊँ, वही थोड़ा सा उस टाइप के हैं कि हर चीज़ का रिसर्च पेपर चाहिए उनको, है ना। तो मैंने कहा कि भैया यहाँ बगल में एक चक्की वाला है, वो बाजरा का आटा अच्छा पीसता है, आप वहाँ से एक किलो आटा लेके आ जाओ, तब तक मैं दूसरे पेशेंट देख लेता हूँ और आप लेके आओ तो फिर मैं कंप्लीट कर देता हूँ आपका कंसल्टेशन। वो वहाँ गए, वहाँ जैसे ही गए तो फिर वहाँ से वापस आए, उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब वो बाजरे वाला बोल तो रहा है कि हम आटा नहीं पीसते, इस समय ठंडी ख़त्म हो गई है, बाजरा गर्म होता है।
तो मैंने कहा ये आपको पता था? बोला हमें पता तो नहीं था। तो मैंने कहा बाजरा गर्म होता है, इस समय नहीं खाना चाहिए, ठीक है।
हम्म।
अब सबसे बड़ी बात क्या है कि ये चीज़ हमारे अंदर डाली गई है, इसको किसी रिसर्च पेपर में छिपा के नहीं रखा गया है। ये जनरेशन टू जनरेशन हमें बताया गया है कि ये खाना कैसा है, ये कैसे रिएक्ट करेगा, इसको किस सीजन में लेना है, and it's a big science. इसको अगर हम प्रूव करने चलेंगे हमें बिलियन ऑफ डॉलर्स के रिसर्च प्रोजेक्ट्स चाहिए, और हम उसके अगेंस्ट नहीं हैं, आप प्रूव कीजिए, लेकिन तब तक हम इसको बंद कर सकते हैं क्या? जब तक हर एक नॉलेज प्रूव ना हो जाए, क्या हम उसको छोड़ दें? तो सबसे बड़ी बात क्या है कि मैं इसीलिए अक्सर कहता हूँ कि आने वाले समय में आपको, हमें इन डाइटिशियंस को छोड़ के अनपढ़ गंवार जो गांव वाले हैं उनसे समझना पड़ेगा कि हमें खाना क्या खाना है।
नहीं, पर कई डाइटिशियन ऐसी भी हैं जो जो चीज़ आप कह रही हैं उसी पे जोर देते हैं, जैसे रुजुता दिवेकर, वो कहती हैं ये फैंसी फ्रूट्स तुम्हारे डाइटिशियन ने लिख दिए, जो तुम्हारे आसपास उग रहा है वनों में, बगीचों में, खेतों में, वो नहीं खा रहे हो, खीरा ककड़ी नहीं खा रहे हो, अवोकाडो खाना है साहब, वो भले ही तुम्हारी तासीर को सूट करता हो, जलवायु सूट करता हो, तो वो बहुत जोर देती हैं इस चीज़ पे कि स्थानीय जो प्रोड्यूस हैं और जो सीजनल प्रोड्यूस हैं और जो परंपरागत फ्रूट हैं, वो कहती हैं घी का, बोले साहब नए नए डाइटिशियन आए, बोले घी मत खाया करो, क्यों नहीं खाया करो घी, कब खाना है, कितने परिमाण में खाना है, किसके साथ मिला के खाना है, ये आपको देखना है।
अच्छा, that's it.
मोटे अनाज, पतले अनाज, तो उनका बड़ा, तो ऐसे भी हैं डाइटिशियन।
मैं एक बात बताता हूँ, देखिए जब मैं डाइटिशियंस या डॉक्टर्स की बात करता हूँ तो मैं एक मुट्ठी भर कुछ लोगों की बात करता हूँ, मैं कंप्लीट की बात नहीं कर रहा हूँ।
हम्म। जी
मैं एक बात आपको और बताता हूँ कि जब भी मैं खाने की बात करता हूँ, भोजन की, चाहे आपकी हो, चाहे मेरी हो, चाहे इनकी हो, किसी की भी हो, तो मैं सीधे बोलता हूँ कि अपने भोजन को खाते हो तीन बातों का ध्यान रखिए। आर एस टी, रीजनल, मतलब आप जहाँ पैदा हुए हैं वहाँ पे वो चीज़ पैदा होती है कि नहीं होती है। अगर हम यहाँ पे पैदा हुए हैं उत्तर प्रदेश में, तो यहाँ पे तिल और सरसों पैदा होता है, हमें ऑलिव ऑयल खाने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं, बिल्कुल।
हम तिल का तेल ले सकते हैं, सरसों का तेल ले सकते हैं। और इंडिया में ही आप देखिए, इंडिया में ही इतनी वेरिएशन है कि आप साउथ में चले जाइए, वहाँ पे क्या पैदा होता है, कोकोनट पैदा होता है, हाँ, मूंगफली।
नारियल है, फिर महाराष्ट्र में जाइए, गुजरात में मूंगफली का तेल है।
तो जो जहाँ पैदा हो रहा है भगवान ने वहाँ पे इसलिए पैदा किया क्योंकि वो आपकी बॉडी के लिए सुटेबल है। रीजनल, सीजनल, सीजनल मतलब कि अगर मटर का सीजन नहीं है तो पैक्ड मटर ला के मत खाइए। जैसे अभी गर्मी है, मैं आपको बहुत ही प्यारा सा स्वेटर आपका फेवरेट मैं पहना दूँ, आपकी बॉडी कैसे रिएक्ट करेगी?
हम्म।
तो जब एक्सटर्नल बॉडी ऐसे रिएक्ट कर सकती है तो इंटरनल बॉडी कैसे रिएक्ट करेगी अगर नॉन सीजनल फूड आप उसको देंगे तो? हमारी प्रॉब्लम क्या है?
फ्रोजन फूड फ्रूट फूड नहीं खाना चाहिए,
हाँ, हमारी प्रॉब्लम क्या है कि आज बारहों महीने सारे फ्रूट्स अवेलेबल हैं, सारे वेजिटेबल्स अवेलेबल हैं, तो हमें उसमें से सेलेक्ट करना पड़ेगा, हमें पहचानना होगा किस सीजन का कौन सा फ्रूट है।
मौसमी फल।
That's it. Traditional, ट्रेडिशनल का मतलब ये होता है कि जिस प्रकार से हमारा खाना बनाया गया है, हमारी मम्मी बनाती थी, हमारी दादी बनाती थी, उसका एक थेरेप्यूटिक एक्शन हुआ करता था। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ, आज आप यूट्यूब देखिए, यूट्यूब में कोई भी दही उठा के गर्म करने लगता है, दही उठा के किसी में भी डाल देता है। हमारी मम्मी ने, हमारी दादी ने और आयुर्वेद में भी दही को गर्म करने के लिए बिल्कुल मना किया गया है। अब आप बोलेंगे फिर भाई वो करी किससे बनता है? तो करी दही से नहीं बनता है, वो मट्ठे से बनता है। And there is a great difference between dahi and mattha, curd and butter milk, great difference. Butter milk को आप गर्म भी कर सकते हैं, छौंक भी सकते हैं, लेकिन दही को आप नहीं कर सकते। तो ये ट्रेडिशनल नॉलेज हो गया कि कैसे हमें बनाना।
Regional, seasonal and traditional.
Traditional R S T, इन तीनों को हर एक जगह अप्लाई कीजिए, दैट्स इट.
Interesting. हम्म। अब एक सवाल ये आया है कि गंजापन और बालों के झड़ने से लोग परेशान हैं। बहुत सारे तेल बिकते हैं, जड़ी बूटियाँ हैं, आदिवासी तरीका, ये तरीका, वो तरीका से बहुत सारे आदिवासी तेल कोई बिकता भी है शायद। तो क्या ये वाकई काम करते हैं? क्योंकि इसको लेके बड़ी वो है बहस की क्या बालों में तेल लगाने से बाल मजबूत होते हैं, क्या होता क्या है आयुर्वेद के हिसाब से?
देखिए वैसे बहुत सारे तेल बिकते हैं, हर एक शहर का एक अलग तेल होता है।
वाह क्या लाइन है, हर एक शहर का अलग तेल होता है।
आदिवासी तेल पता नहीं कौन अलग तेल होता है। <laughs> तो बहुत सारे तेल बिकते हैं और मुझे लगता है कोई भी तेल आपको नहीं लगाना चाहिए। पॉइंट नंबर वन, लगाना कौन सा तेल चाहिए? तो वो तेल होना चाहिए, वही मैंने जैसे बोला ना, रीजनल। सरसों का तेल लगाइए या तिल का तेल लगाइए, साउथ वाले नारियल का तेल लगाएँ और चपोड़ के लगाइए। क्यों मैं बताता हूँ। देखिए कम से कम आठ घंटे बारह घंटे अगर आप बालों के लिए सचमुच चाहते हैं कि आपके बाल हेल्दी रहें, जैसे मेरी मम्मी क्या करती थी, आपकी मम्मी ने भी बचपन में किया होगा कि सर पे ऐसे ऐसे तेल छोप दिया, रख दिया, हफ्ते में दो दिन तो हो ही जाता था कम से कम, ठीक है। वो काम अभी भी करना चाहिए, कम से कम हफ्ते में दो या तीन दिन या जितने दिन हो सके। रात को अगर आपको बाहर कहीं नहीं निकलना है, मैंने क्या कहा, बाहर कहीं नहीं निकलना है, तो जाते ही तेल लगाइए, अच्छे से चंपी कीजिए अपने आप, कम से कम दस घंटे रहने दीजिए सर में,
तकिए के ऊपर तौलिया बिछाओ और सो जाओ।
सो जाइए, ठीक है। ये तो पहला हो गया, कोई स्पेसिफिक तेल नहीं। दूसरी बात, शैम्पू क्या करें, शैम्पू कौन सा करें? कोई भी मार्केट में अवेलेबल महंगा से महंगा शैम्पू भी आपकी हेयर हेल्थ को प्रमोट नहीं करता है। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, मुझ पर लीगल एक्शन ना हो जाए। <laughs> कोई भी प्रमोट नहीं करता है। करें कौन सा शैम्पू, मम्मी से पूछिए। यहाँ जितने लोग बैठे हैं सबकी मम्मियों ने कोई ना कोई शैम्पू बनाया है अपने परिवार के लिए। रीठा, आंवला, शिकाकाई, ये मिला के। क्यों मैं ये बातें कह रहा हूँ? क्योंकि आपका ये जो सर है ना, ये स्कैल्प, ये जो स्किन है, स्कैल्प जिसको हम बोलते हैं, इसमें ये बाल की फसल उगी हुई है, ठीक है।
जी।
तो जैसे खेत में बाल एक फसल उगती है ना, अगर मिट्टी के ऊपरी लेयर का पीएच चेंज कर दे तो फसल चली जाती है। आपकी स्कैल्प का पीएच मेंटेन करने की क्षमता केवल उन नेचुरल शैम्पूज में है, पाउडर्स में है जो आपकी मम्मियों ने यूज़ किया हुआ है।
मान लीजिए किसी घर पे नहीं बनते हैं तब?
नहीं, बिल्कुल बनते हैं, हो ही नहीं सकता। आप मम्मी से पूछिए, नहीं पता है तो फिर हमें कंसल्टेशन पे कीजिए, हम बताएँगे।
वाह!
<laughs> बिल्कुल,
पर जो बाज़ार में उपलब्ध है शैम्पू वो भी ठीक ठाक काम कर रहे हैं।
दैट्स इट. मैं आपको बताता हूँ, देखिए बाज़ार में आजकल ना आयुर्वेद के नाम पे शैम्पू, साबुन और टूथपेस्ट अवेलेबल है। आयुर्वेदिक शैम्पू, साबुन और टूथपेस्ट में आयुर्वेद उतना ही होता है जितना हनीमून में हनी और मून होता है। आप उनके परसेंटेज उठा के देखिए, कितने परसेंट आयुर्वेद है?
ओके। जी।
Point zero something percent.
तो लोग उनको लगता होगा बनाने वालों को इस पे आयुर्वेद का ठप्पा लगा दो तो आदमी बड़े भरोसे से जाएगा, है?
That's it, that's it, that's it. आप जैसे आंवला रीठा शिकाकाई, आप शैम्पू यूज़ कीजिए, आपको कोई रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। आप उसका पाउडर बना लीजिए, आप उसको थोड़ा सा खौला के यूज़ कर लीजिए, आपको बेहतर रिजल्ट्स मिलेंगे।
और वो सोच चलता है कि आंवला खूब खाओ तो बालों के लिए अच्छा होता है, वो तो होता होगा ना?
मैं बताता हूँ, देखिए आंवला एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको मैं प्रमोट करता हूँ, बहुत ज़्यादा प्रमोट करता हूँ। मतलब कुछ चीज़ें जैसे आंवला हो गया, जौ हो गया, मतलब आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो ठीक है। आंवला मैं पूछता हूँ, किसी भी पेशेंट से पूछता हूँ, मैं कई पेशेंट्स का फैमिली डॉक्टर हूँ, पूछता हूँ आपकी थाली में आंवला है क्या?
हम्म।
अगर नहीं है तो मतलब आपने डॉक्टर को इनवाइट किया हुआ अपने घर पे, वो कभी भी आ जाएगा। आंवला कैसे हम यूज कर सकते हैं? आंवला को रसायन कहा गया आयुर्वेद में। रसायन मतलब जो आपकी हर ज़रूरत को पूरी कर सकता है, ठीक है।
हम्म।
तो आंवला आप जैसे खटाई यूज करते हैं ना अपने खाने में, मम्मियाँ दाल में सूखा हुआ आम डाल देती हैं, आप उसकी जगह आंवला डाल दीजिए सूखा हुआ।
जी।
अभी तो मार्केट में आंवला मिल भी रहा है, वो आंवला मिल रहा है जो सचमुच रिक्वायर्ड है, गोल्डन येलो कलर का। उसे लीजिए घर पे, काटिए, सुखा दीजिए साल भर के लिए। अब उस आंवले को आप दाल में डाल दीजिए, सब्जी में डाल दीजिए, या उस आंवले को फुला के उसमें धनिया पुदीना मिला के चटनी बना लीजिए, कुछ भी कर लीजिए।
सुखा के कैंडी भी बना सकते हैं काला नमक डाल के।
नहीं, कैंडी मत बनाइए,
क्यों?
क्योंकि देखिए कैंडी बनाने का मतलब कि आपने आंवले की क्वालिटीज को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया। जैसे मैं मुरब्बे की बात करता हूँ, मुरब्बे में करते क्या है, आंवले को पहले गोदते हैं, उसका सारा रस निकल गया, थोड़ी सी क्वालिटी बची तो उसे चूने में डाल देते हैं। अब बेचारा वो सारी क्वालिटी अपनी उसने वहीं छोड़ दी। अब वो जब एकदम बेहाल आता है तो उसको चाशनी में डुबो देते हैं। तो जब हमारे पास आंवले का पाउडर अवेलेबल है, हमारे पास सूखा हुआ आंवला अवेलेबल है,
नहीं तो कैंडी तो सूखे आंवले से ही बनती है ना।
लेकिन उसमें शुगर काफ़ी हाई लेवल।
नहीं नहीं वो तो आपके अपने हाथ में है।
हाँ, अगर बिना शुगर के या बिना एडिटिव के है तो ठीक है।
बिल्कुल आप आंवले को अपने पेड़ से अच्छा पेड़ भी होना चाहिए आंवले का। तोड़िए काटिए, सुखाइए, उबालिए, सुखाइए या ऐसे सूखा सुखाइए, उसमें कुछ एक ये चीज़ें घर पे मिलाइए, बढ़िया लल्लनटॉप कैंडी तैयार होती है, साल भर चलती है, मेरी माता जी बनाती हैं।
नहीं, बहुत अच्छा है। अगर उसमें आप कुछ भी ऐड नहीं कर रहे हैं लाइक शुगर वगैरह बहुत हाई, तो वो काफ़ी अच्छा है।
शुगर वुगर तो डालते ही नहीं है,
ठीक है, तो उसे आप लीजिए। आंवले को रेगुलर अपने जेब में रखिए, अगर खाने में नहीं हो रहा है तो कुछ बस ये है, हल्का सा आंवला।
ऐसी हल्का सा काला नमक लगा के, वाह मजे ही मजे। अच्छा, और एक सवाल आया है कि गर्मियाँ आ रही हैं, इस मौसम में पेट बड़ा गड़बड़ रहता है, इसके लिए क्या किया जाए? अब ये जेनरिक क्वेरीज शुरू हो गई।
देखिए, मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ जो कॉमन है, वैसे जो सभी लोग कर सकते हैं। पहली बात तो ये कि प्रकृति ने सब कुछ किया हुआ है।
हम्म।
गर्मियों में अगर आप सबकी लाइफ बहुत बिजी है, अगर आप मान लीजिए कुछ भी नहीं कर सकते तो मिनिमम आप क्या कर सकते हैं, इसमें जो भी कर सकते हैं आप कीजिए। मिट्टी की एक हांडी रखिए अपने घर पे, उसमें कम से कम दिन में एक बार पानी पानी उबाल लीजिए, पाँच मिनट बॉयल कर दीजिए, उसको अपने आप ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। ये मैं गर्मियों के लिए बता रहा हूँ। उसी पानी से आटा सानिए, उसी पानी को दाल बनाइए, उसी पानी से सब्जी बनाइए, उसी पानी से सब कुछ बनाइए। अगर हो सके तो पी भी लीजिए, मतलब अगर पीने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इतना उबाल सकते हैं तो वेल एंड गुड, वो गैस पे हो सकता है, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा काम करता है, इसका कभी मैं रेफरेंस बाद में दूंगा। ये तो पॉइंट नंबर वन हो गया। पॉइंट नंबर टू, छाछ। हमेशा अपने साथ छाछ रखिए। छाछ बनाने का एक तरीका होता है, मैं बता दे रहा हूँ। दही लीजिए, दही को मिक्सी में डालिए, चर्न कीजिए, जितना दही लिया उतना ही पानी डाल दीजिए, चर्न कर दीजिए, ऊपर हल्का सा झाग होगा उसको छन्नी से हटा दीजिए, उसको अपने साथ बॉटल में रखिए। उससे बेहतरीन थर्स्ट क्वेंचिंग को नहीं कर सकता, सबसे बेहतरीन।
हम्म।
ये जो मार्केट में
थोड़ा सा भुना हुआ जीरा भी तो मिलवाइए।
जीरा। <laughs> अब सत्तू पे आते हैं।
जी।
सत्तू रखिए, सत्तू को मार्केट में रखिए, अपने जैसे पहले पोटली बांध के चलते थे, अपने टिफ़िन में रखिए, उसको कहीं पे भी पानी के साथ घोल के उसको पी लीजिए, नमक जीरा वगैरह जो भी डाल।
गर्मियों में तो बहुत अच्छा है।
इन तीनों में को अगर आप यूज कर रहे हो, बाहर आप कुछ नहीं ले रहे हैं, तो पेट खराब होने की संभावना बहुत कम होती है। और अगर पेट खराब हो भी रहा है, साथ में बेल का भी मौसम है, लेकिन हाँ पके हुए बेल से दूर रखिए, दूर रहिए। कच्चे बेल का पाउडर लीजिए, कमाल काम करता है।
डिटॉक्स का कंसेप्ट बहुत चल रहा है आजकल, डिटॉक्स टी भी आती है और तमाम तरीके हैं। क्या कहता है आयुर्वेद डिटॉक्स को लेके?
देखिए, डिटॉक्स का फ्रॉड भी चल रहा है और डिटॉक्स बहुत काम भी करता है। जैसे डिटॉक्स में आयुर्वेद के जो प्रोसीजर होते हैं, जिसको हम शोधन कहते हैं, शोधन में बहुत सारी प्रक्रियाएं आती हैं।
जी।
और अगर आप गूगल स्कॉलर पे जाएंगे आप अगर उसको सर्च करेंगे कि मेडिसिनल इफ़ेक्ट ऑफ विरेचन, वमन, लाइक this, तो आपको सैकड़ों पेपर मिलेंगे जो उसके मेडिसिनल इफ़ेक्ट पे हैं। लेकिन सोशल मीडिया पे जो डिटॉक्स चल रहा है, लाइक कोई बोलता है समर डिटॉक्स, कोई बोलता है विंटर डिटॉक्स, वो फ्रॉड है। उसे कभी मत कीजिए, उससे आपके लीवर तक को हानि पहुँच सकती है। डिटॉक्स हमेशा किसी आयुर्वेद डॉक्टर के, क्वालिफाइड आयुर्वेद डॉक्टर के सुपरविजन में कीजिए।
क्या आयुर्वेदिक दवाइयों में मरकरी इस्तेमाल होती है? क्या इसके तौर तरीके हैं? क्योंकि इसको लेके भी बहुत आलोचना होती है एलोपैथी के कुछ लोगों द्वारा।
बिल्कुल। यहाँ पे मैं आ, कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। आयुर्वेद में मरकरी और हैवी मेटल्स काफ़ी अच्छे तरीके से इस्तेमाल होते हैं और मैं इस बात को बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूँ पब्लिक को, क्योंकि इसको लेके भी भ्रमित करने की कोशिश की गई है।
जी।
देखिए, मान लीजिए द्विवेदी जी कि आपने सर्जरी नहीं देखी है, आपको बोला गया कि आपको सर्जरी करवानी है और मैं आपको ये बताऊँ कि ये देखो भाई, ये देखो सर्जरी होती है, इसमें ऐसे काटते हैं, ऐसे पीटते हैं, ऐसे खून निकलता है, तो आप थोड़ा सा डर जाएंगे और आप सर्जरी नहीं करवाएंगे।
हम्म, हम्म।
उसी तरीके से कुछ ग्रुप्स ने ये प्रेजेंट किया कि ये देखो ये मरकरी है, इसको आयुर्वेदिक दवाइयों में मिलाया जाता है, इससे किडनी ख़राब हो जाती है, इससे लीवर ख़राब हो जाता है, इसको नहीं खाना चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि अगर मैं ये लिंक दे दूंगा, इसको नीचे आप डाल सकते हैं। अगर हम देखें तो इसके कई सेफ्टी स्टडीज अवेलेबल हैं जो काम किए गए हैं। और भाई मरकरी सेफ है, मरकरी हो गया, लेड हो गया, आर्सेनिक हो गया, आर्सेनिक मतलब संखिया, वो भी दवाओं के रूप में इस्तेमाल करने के लिए सेफ है।
जी।
अब मैं आपको एक बात बताऊं कि मैं अपने पंद्रह साल के प्रैक्टिस में पाँच साल के बच्चों से लेके पैंसठ साल के सीनियर सिटीजन तक पे मरकरी का, आर्सेनिक का, लेड का कई सालों तक उपयोग कर चुका हूँ, कई सालों तक। और वो भी हर महीने मैं उनका L F T, K F T, C B C ये सब कुछ करवाता हूँ। एल एफ टी मतलब liver function test, K F T मतलब किडनी फंक्शन टेस्ट एटसेट्रा। उसके बाद ही उनकी दवाइयाँ आगे की जाती हैं और उनमें से किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है। ये रिसर्च भी वही कहते हैं कि ये सेफ हैं। इस रिसर्च में ये भी कहा गया कि कई ऐसे दवाइयाँ हैं जिसमें हैवी मेटल्स हैं और वो अपने थेरेपेटिक डोज, मतलब जो थेरेपेटिक एक डोज होता है ना कि इस डोज पे ही देना है, उसे पाँच गुना या दस गुना ज़्यादा भी खिलाया गया है तो पर भी सेफ हैं। पॉइंट नंबर वन। तो मैं ऐसे किसी भी व्यक्ति को जो पब्लिक को मिसगाइड करता है कि चूंकि इसमें हैवी मेटल्स हैं नहीं लेना चाहिए, मैं उसको ये निवेदन करता हूँ कि आप मिनिस्ट्री ऑफ आयुष से मिलिए, उनके साथ मिलकर रिसर्च कंडक्ट कीजिए और साबित कीजिए कि ये किडनी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। अगर आप साबित करते हैं तो फिर आगे उसके बाद बात होती है। Point number one. Point number two जो आते हैं, जब हम इन रिसर्चेस को कोट करते हैं तो हमें ये बोला जाता है कि भाई ये तो एनिमल स्टडीज है।
हम्म।
ये क्लिनिकल स्टडीज़ नहीं है। तो उसके लिए हमारा जवाब क्या है? आप पहले क्लिनिकल स्टडीज़ को समझिए कि क्लिनिकल स्टडीज़ आयुर्वेद में क्यों इंपॉर्टेंट हैं या नहीं है। ये देखिए, ये क्लिनिकल स्टडीज़ के फ़ेज़ हैं जो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट में दिए गए हैं। एलोपैथी में क्या होता है कि एक नया मॉलिक्यूल डेवलप किया गया है जिसका कुछ भी पता नहीं है कि ये क्या इम्पैक्ट करेगा। ठीक, एक नया मॉलिक्यूल डेवलप किया गया जिसका कोई पता नहीं कि क्या इम्पैक्ट करेगा, उसको पहले एनिमल स्टडी किया गया, एनिमल स्टडी में सेफ पाया गया, मतलब प्री क्लिनिकल स्टडी में सेफ पाया गया पाया गया, तब ये क्लिनिकल स्टडीज पे स्टडीज पे आते हैं।
हम्म।
फ़ेज़ वन की क्लिनिकल स्टडी में ये फिफ्टी पेशेंट्स पे करते हैं फ़ेज़ वन में। फ़ेज़ टू की क्लिनिकल स्टडी में ये
पाँच सौ लोगों पे।
सौ से पाँच सौ लोगों पे करते हैं। फ़ेज़ थ्री की क्लिनिकल स्टडी में ये हज़ार लोगों पे करते हैं और फ़ेज़ फोर में ये पब्लिक में पोस्ट मार्केटिंग के बाद हज़ार से ऊपर एक कम्युनिटी स्टडी होती है कि इसका कुछ इफेक्ट है, साइड इफेक्ट है या नहीं है। अब आप मुझे ये बताइए द्विवेदी जी कि हर्रे हजारों साल से लाखों करोड़ लोग यूज कर रहे हैं
पाचन के लिए।
किसी भी काम के लिए, हर्रे यूज कर रहे हैं।
हाँ।
अब वो तो ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में है ना, जो फ़ेज़ फोर की मैं बात कर रहा हूँ। अब हम फ़ेज़ फोर किस बात के लिए करें ये तो बताइए। आपने सेफ्टी स्टडी मानी, हम रिवर्स फार्माकोलॉजी पे चले गए, हमने चूहों पे या किसी भी एनिमल पे प्रूव कर दिया कि ये देखो भाई ये सेफ है। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एक स्टडी बताता हूँ एम्स पे। एम्स में फार्माकोलॉजी डिपार्टमेंट में आरोग्यवर्धिनी वटी एक हैवी मेटल मेडिसिन होता है जिसमें मरकरी होता है, कॉपर होता है, ठीक है। मैं एक लेमन लैंग्वेज में बता रहा हूँ ताकि आम आदमी समझ सके। वहाँ पे pharmacology department AIIMS New Delhi की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने 28 दिन की स्टडी प्लान की। उन्होंने क्या किया कि एक चूहे को उन्होंने मर्क्यूरिक क्लोराइड H G C L two खिलाया और एक ग्रुप के चूहों को उन्होंने आरोग्यवर्धिनी वटी खिलाई। कई डोजेस, 50 एम जी, मुझे याद नहीं ठीक से, मैं एक रफ आइडिया दे रहा हूँ, 50 एम जी मतलब हायर डोज में खिलाई। 28 दिन की स्टडी के बाद जब उन चूहों को सेक्रीफाइस किया गया, मतलब किल किया गया इन इवेलुएट करने के लिए, तो ये पाया गया कि मर्क्यूरिक क्लोराइड जो कि लोअर डोज में थी, उसने उसके मरकरी ने फिर भी चूहों के ब्रेन, लीवर और किडनी को डैमेज किया था। बट आरोग्यवर्धिनी वटी में जो मरकरी था, जो कि काफ़ी हायर डोज में था, उसने चूहों के ब्रेन, लीवर और किडनी पे कोई इम्पैक्ट, कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं डाला। उसका कंक्लूजन क्या लिखा है, लिखा उन ऑथर्स ने कि due to the specific Shodhan procedure, mercury ऐसे ही यूज नहीं की जाती है, उसका एक शोधन प्रोसीजर होता है, मतलब प्यूरिफाई करने का एक तरीका होता है आयुर्वेद का। उन्होंने लिखा कि उस प्यूरिफाई करने के तरीके से मरकरी में कुछ पिक्यूलियर चेंजेस आते हैं जो इसके हार्मफुल इफेक्ट को नलीफाई कर देते हैं। इस पे आगे भी रिसर्च की जरूरत है।
आगे रिसर्च की ज़रूरत है, आगे भी चर्चा चलती रहेगी। जैसा मैंने शुरू में कहा, for us it it is not allopathy versus Ayurveda. और डॉक्टर रंजीत से हम पहले भी बात कर रहे थे, तब ये संज्ञान में आया कि वहाँ बीएचयू में भी कई ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको एलोपैथी का भी ट्रीटमेंट चल रहा है और साथ में आयुर्वेद का भी।
हाँ, बीएचयू में कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं, मतलब वहाँ पे तो डिपार्टमेंट ही अलग-अलग हैं, मतलब एक ही इंस्टीट्यूट है बट उसमें फैकल्टी ऑफ आयुर्वेद अलग है, उसका हॉस्पिटल अलग है, सेम हॉस्पिटल में।
पर कभी कोई कंबाइंड लाइन ऑफ ट्रीटमेंट चलता है
हो सकता है कई ऐसे रिसर्चर्स रहे भी हैं।
या आप एलोपैथी के डॉक्टर्स के साथ कोई कंबाइंड लाइन ऑफ ट्रीटमेंट कर?
बिल्कुल किया हुआ है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे एलोपैथी और आयुर्वेद का ये जो अगर चल रहा है तो मैं आपको ये भी बता दूँ कि हम अक्सर नोटोरियस लोगों को देखते हैं, जो कुख्यात लोग होते हैं। मैं एलोपैथी और आयुर्वेद का संबंध आपको बताता हूँ। मैं जब पहले हम लोग बीएचयू में गए हैं तो बीएचयू में इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस में एक नियम क्या हुआ करता था, अभी का मुझे नहीं पता, कि जो एलोपैथ का सब्जेक्ट है वो हमें एलोपैथ के प्रोफेसर्स पढ़ाएंगे और जो आयुर्वेद का सब्जेक्ट है उसको आयुर्वेद के प्रोफेसर्स पढ़ाएंगे।
हम्म।
तो एलोपैथ के प्रोफेसर्स जो पढ़ाया करते थे उसमें एनाटॉमी के एक टीचर हुआ करते थे, वो कहते थे कि भाई मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप आयुर्वेद से समाज को सर्व सर्व कर सकें तो। फिजियोलॉजी के एलोपैथ के प्रोफेसर्स हुआ करते थे, वो कहते थे कि भाई अल्जीमर्स का इलाज नहीं है, बताओ आयुर्वेद में क्या है, इसका इलाज नहीं बताओ आयुर्वेद में क्या है, ताकि उस पर रिसर्च किया जा सके। ऐसे कई प्रोफेसर्स हुआ करते थे जो कि हमें मोटिवेट करते थे कि हम आयुर्वेद से पब्लिक को सर्व करें। जब मैं एमडी में आया तो एमडी में मेरे को गाइड डिपार्टमेंट ऑफ फार्माकोलॉजी के प्रोफेसर साहब थे, जिन्होंने मेरी पूरी थीसिस करवाई, पूरा रिसर्च करवाया। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि आयुर्वेद वर्सेस एलोपैथी है।
हम्म। ठीक है, ये बातचीत फिलहाल के लिए यहीं पे रोकते हैं। अब आपकी बारी है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए आपकी जो भी क्वेरीज हैं, ताकि हम कोशिश करेंगे कि जो आयुर्वेद के विद्वान हैं और जो एलोपैथी के विद्वान हैं उन तक आपके सवाल ले जाएं। संवाद की भारतीय परंपरा यही है, जहां पर लगातार उत्सुकता के साथ और इस मंशा के साथ कि समाधान मिले, बातचीत होती रहनी चाहिए। लल्लनटॉप पर Baithki का सिलसिला चलता रहेगा। डॉक्टर शर्मा, आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
Thank you.